ओम शांति। आज आपका 114वें दिन का ईश्वरीय वरदान और आज के ईश्वरीय वरदान में परमपिता परमात्मा एक और ऐसी कमजोरी जिससे कि हम स्वयं ही तकलीफ में रहते हैं औरों को भी तकलीफ पहुंचाते हैं और मुक्ति में जाना माना इस शरीर को छोड़ करके पवित्र होकर के परम धाम जा पाना वो तो मुश्किल हो ही जाता है। और साथ ही साथ हम अपने अंदर गुण ना लेने के कारण अवगुणों में ही बहते रहते हैं और हमारा जीवन फिर से दुख से भरपूर हो जाता है। परमात्मा कहते हैं, ये एक कमी कमजोरी हटाओ तो सुख से भरपूर मुक्त हो जाओगे और ईश्वरीय प्यार के भाग्यदारी बन पाओगे। तो देखें, ये कौन सी एक ऐसी मिस्टेक है या एक गलती है जिसको हमें परमात्मा हटवाना चाहते हैं। तो बाबा कहते हैं, निराकारी स्थिति, मैं आत्मा निराकारी, कहते हैं ना, परमात्मा निराकारी है। तो मैं उनको अगर पिता कहूँ, परम पिता कहूँ, तो मैं अपने आप को एक आत्मा समझूं, तभी मैं भी निराकारी, उनका वंशज हूँ, उन जैसा दिखने वाला हूँ, वो नहीं हूँ मैं। आत्मा सो परमात्मा नहीं, आत्मा परमात्मा सो दिखने वाला, लेकिन आत्मा परमात्मा का बच्चा। मैं उनकी रचना, मतलब मुझे वो पतित से पावन, इम्प्योर से प्योर बनाने वाले, तभी मेरे को रचते हैं वो। तो आत्मा को तो कोई ना कोई बना सकता है ना कोई बिगाड़ सकता है, तभी आत्मा अमर अजर अविनाशी है। लेकिन परमात्मा रचते कैसे हैं? जैसे कोई कॉलेज में जाकर के एक इंजीनियर बन करके रच के आता है, इंजीनियर की रचना होती है, डॉक्टर की जाकर के रचना होती है मेडिकल कॉलेज में, लेकिन उसको बैठ के तो किसी ने बनाया नहीं ना। तो इसी तरीके से परमात्मा कहते हैं, मैं तुम्हें आकर के जब तुम बिल्कुल अपवित्र बन जाते हो, तुम्हारे हर संकल्प अपवित्र होते हैं, लोभ क्रोध अहंकार से भरे होते हैं, तब मैं धरती पे आकर तुम्हें पवित्र बनाता हूँ। और सबसे पहला पार्ट क्या देते हैं, अपने आप को निराकारी समझो। उसका फायदा क्या है आज हम देखेंगे। तो निराकारी स्थिति के अभ्यास द्वारा जो हम मेडिटेशन करते हैं उसमें अपने आप को क्या समझते हैं, मैं एक निराकार आत्मा हूँ। तो ये सबसे पहला पार्ट है हमारा, निराकारी स्थिति के अभ्यास द्वारा मैंपन को समाप्त करने वाले, मैं मैं मैं, है ना। तो हमने क्या समझा, मैं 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 करने वाली चीज जो है उसको खत्म कर दो। परमात्मा ने कहा है कि मैंपन को खत्म करो, तो हमने बकरियों की बलि देनी शुरू कर दी। ये परमात्मा कहते हैं मैंपन को खत्म करो, मैं मैं करने वाले को नहीं। तो मैंपन को समाप्त करने वाले निरहंकारी भवा, निरअहंकारी भवा, जिसके अंदर अहंकार ना हो। तो निराकारी समझेंगे तो अहंकार खत्म होगा, और अहंकारी सबसे बड़ी मुश्किल है इस दुनिया में, जो कि हमें आगे बढ़ने नहीं देती और परमात्मा के प्यारे बनने नहीं देती। तो परमात्मा कहते हैं वर्तमान समय सबसे महीन और सुंदर धागा, सबसे महीन और सुंदर धागा क्या है? अटैचमेंट का धागा जो होता है, जिनको हम देख नहीं पाते, ये है मैंपन का।
कौन सा है? मैंपन। हमें पता नहीं चलता हम मैं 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 मैं, मेरा आइडिया, मेरे तरीका, मेरे अनुसार, मैं ही सही, मेरे मेरे को कितना एक्सपीरियंस, मैं जो कहूँ वही सही, मेरी बात माना करो, ये सब कुछ क्या है? मैं मैं मैंपन है, जिस कारण से हमें अहंकार आता है, हमें पता भी नहीं चलता है और महीन है। इसलिए यह मैं शब्द ही देह अभिमान से पार ले जाने वाला भी है, तो देह अभिमान में लाने वाला भी है। तो देह अभिमान से मैंपन, सच्चा मैंपन कौन? मैं कौन? आत्मा किसका? परमात्मा का बच्चा। और दूसरा मैंपन, मैं ये शरीर, ये सारी चीजें मेरी, तो फिर परमात्मा कहाँ गए उसमें? परमात्मा तो गायब हो गए ना। तो परमात्मा कहते हैं उसमें या तो देह अहंकार में अभिमान, मतलब देह के अहंकार में आते हो जो कि इम्प्योरिटी है, और देह अहंकार से या देह अभिमान से परे भी जा सकते हो सच्चे मैंपन से। जब मैंपन उल्टे रूप में आता है, उल्टा रूप मतलब क्या? अपने आप को शरीर समझना, सारी चीजें मेरी, मेरे अनुसार चलना चाहिए सब कुछ, ये सारी चीजें उल्टा मैंपन। जब मैंपन उल्टे रूप में आता है तो बाप का प्यारा बनाने के बजाय कोई ना कोई आत्मा का, है ना, किसी न किसी आत्मा को हम क्या करते हैं, उनके सामने अपने आप को ऊँचा दिखाने के लिए, उनसे अपने आप को और आगे बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, मैंने किया, मेरा राइट आइडिया था, देखा मैंने देखा जो बोला वही हुआ। तो क्या ना कोई आत्मा का, कोई ना कोई आत्मा का नाम मान शान का प्यारा बना देता है। बाप का प्यारा बनाने के बजाय, है ना, कोई ना कोई आत्मा का नाम मान शान का प्यारा बना देता है। उल्टा देहाभिमान। तो उल्टा देहाभिमान, मैंपन मतलब मैं ये शरीर, मेरे को ये पोस्ट पोजीशन चाहिए, मेरा नाम होना चाहिए, मेरा टाइटल होना चाहिए, है ना, मेरी पुश्तों को पता होना चाहिए कि मैंने क्या करके गया, मेरे ऐसे थे, मेरे वो थे, मेरे दादा ऐसे थे, मेरे काका ऐसे थे, मेरे चाचा ऐसे थे, वो सारी चीज़ें क्या मैंपन है, इसमें अहंकार दिखता है, अहंकार की बदबू आती है, परमात्मा कहते हैं। तो उसमें परमात्मा कहाँ है? तो परमात्मा का प्यार मिलेगा उस आत्मा को? आप खुद ही सोचिएगा। या तो आत्माओं का प्यार आप खोज लो, या तो परमात्मा का प्यार मिल जाए आपको। आत्मा है तो आपको मुक्ति देंगी नहीं, ना सुख देंगी ना शांति देंगी, परमात्मा ही देंगे। तो किसका नाम मान शान चाहिए? परमात्मा से नाम मान शान कमाना है कि इंसान का नाम मान शान कमाना है? तो बाबा कहते हैं फिर से आगे, इस बंधन से मुक्त बनने के लिए निरंतर निराकारी स्थिति में स्थित होकर साकार में आओ। कैसे करना है? मैं निराकार आत्मा परमधाम से आई हूं, इस शरीर में कुछ समय के लिए हूं, इस शरीर में बैठ करके मुझे जो कर्म करने हैं, परमात्मा की जो श्रीमत है, जो ऑर्डर है परमात्मा का, ये सही या ये सही, उसके अनुसार करना है, ताकि मेरे अंदर कोई भी प्रकार का अहंकार ना आए। ज्ञान में होते हुए भी, स्पिरिचुअलिटी में आकर के भी अहंकार आ सकता है ज्ञान होने का। क्यों? उसमें परमात्मा का प्यार नहीं है। हमें इस ज्ञान का भी क्या करना है, और उन लोगों से हमें क्या मिले, वाह वाह मिले, कितना अच्छा बोला, कितना अच्छा सुनाया, कितना ज्ञानी है, ये सब कुछ भी क्या है, महीन धागे हैं अहंकार के। तो परमात्मा का प्यार कहाँ गया उसमें भी?
तो परमात्मा कहते हैं, इस अभ्यास को नेचुरल नेचर बना दो तो निरंकारी बन जाएँगे इस MEDITATION के तरीके को। तो यही चीज़ तो हम सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें कि MEDITATION करना कैसे है, निराकारी बनना कैसे है। तो आज का ये वरदान, आज आपका दिन शुभ हो, आप तंदुरुस्त रहें, स्टे सेफ घर में। ओम शांति।